कि Hello everyone, आज के इस वीडियो में हम देखेंगे Use of this and that इसमें हम देखेंगे कि this or that हम कैसे use कर सकते हैं तो उस से पहले हम this or that का Hindi meaning देख लेते हैं this का मतलब होता है यह है और that का मतलब होता है वह है जो this or that होते हैं यह दोनों वर्ड ही हम singular noun के लिए यूज़ करते हैं जो भी singular सीज़े होते हैं उनके रिए हम this or that का यूज़ करते हैं हम देखते हैं this or that हम कब यूज़ करते हैं suppose यहाँ पर कोई person खड़ा है और इसके पास में एक ball रखी है और इसे indicate करना है कि यह जो है ball है यह एक ball है अगर यह बोलेगा हिंदी में जो पास में ball रखें तो यह बोलेगा कि यह है एक ball है या फिर ball की जगा बोल सकते हैं हिंदी में gain है तो इसका हम English में जब translate करेंगे तो यह है यह है तो इंग्लिश में हम बोलते हैं this पास में जब कोई अबजेक्ट रखा होता है तो हम उसके रिए यूज करते हैं यह है तो हम इसका ट्रांसलेशन कैसे करेंगे this is a ball pull stop singular मतलब बॉल जो है एक ही है इसलिए यहाँ पर हमने this का यूज किया है जब एक से जादा object होता है तो हम दूसरा word यूज करते हैं उसको हम next video में देखेंगे यह person जो खड़ा इसके पास में बॉल थी तब इसने कहा यह है एक gain है जिसको हम English में कहेंगे this is a ball अब यह person जो खड़ा है अगर बॉल जो है इससे दूर रखी हुई है तो यह कहेगा कि यह यह एक gain थे जब पास में थी अब बॉल दूर है तो यह कहेगा कि वह एक gain है वह एक gain है तो वहाँ पर हम क्या लिखेंगे उसके translation के लिए हम लिखेंगे that is a ball जब दूर में रखी हुई है चीज तो हम उसके लिए बोलेंगे that is a ball तो यहाँ पर that का मतलब है दूर में रखवा object और this का मतलब है पास में रखवा object दोनों ही जो है किसी भी object के लिए same object के लिए यूज़ कर सकते हैं दिफिडेंसी होता है कि this में चीज पास में रख्यों होती है और that में चीज जो है दूर रख्यों होती है और एक एक्जामपल देख सकते हैं जैसे यही परसन है इसके पास में जो है एक कार है जैन जब पास में है तब यह कहेगा यह एक कार है हिंदी में इसके लिए बोलेगा यह एक कार है और इंगेश में हम उसको बोलेंगे this is a car और वही जब यह कार दूर में खड़ी रहेगी उस परसन से तब वह परसन कहेगा कि वह एक कार है और वह एक कार के लिए फिर बोलेंग इंग्रेश में that is a car तो इस तरह से हम this और that को जो है पास और दूर के लिए यूज़ कर सकते हैं होप आपको this or that का यू समझ में आ गया होगा अब जो है हम इसके बात नेक्स वीडियो में देखेंगे कि अगर एक से ज़्यादा अब्जेक्ट है तब हम क्या वर्ड यूज़ करेंगे तो इस वीडियो में बस इतना ही थैंक यू फॉर वाचिंग दे वीडियो सी यू इन नेक्स वीडियो और सब्सक्राइब तो मैं चैनल पर मोर वीडियो थैंक यू